नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Subodh Digital यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड, आज किस वीडियो में हम आपको बताएँगे शहरी क्षेत्र का प्रधानमंत्री आवास योजना लिस्ट कैसे निकालना है, तो इस वीडियो में आपको बताएँगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। दोस्तों, आवास योजना लिस्ट निकालने के लिए आपको सबसे पहले गूगल ओपन कीजिएगा और गूगल में आपको टाइप करना है। गूगल में आपको लिखना है P M A Y, P M A Y लिख के सर्च करना है। दोस्तों, बहुत सारे वीडियो हमने बनाया है ग्रामीण क्षेत्र के लिए, ग्रामीण क्षेत्र का लिस्ट किस तरीके से निकाला जाता है, तो मैंने 20 से 20 वीडियो लगभग बनाया है अपने चैनल पे, लेकिन ये फर्स्ट वीडियो है जिसमें हम आपको ये बता रहे हैं कि शहरी क्षेत्र का ये लिस्ट कैसे निकाला जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं, हालांकि शहरी क्षेत्र में आप जो है पीएम आवास योजना का जो है अप्लाई भी कर सकते हैं, लेकिन ग्रामीण क्षेत्र के लिए ऑफलाइन होता है, जो कि उसका प्रोसेस कुछ अलग होता है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे लिखा है पी एम जे वाई, इस पर क्लिक कीजिएगा तो ये वेबसाइट खुलेगा, हाँ, जो कि ये शहरी क्षेत्र के लिए है। आप देख सकते हैं यहाँ पे शहरी है और यहाँ पे कितना करोड़ कब कब पैसा आया ये भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। हालांकि ये सब देखना आपको देख सकते हैं, ये सब पब्लिक के लिए एलिजिबिलिटी है, आप देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन है, यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर सर्च बेनिफिशियरी का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिएगा। इस पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे ऑप्शन आपको दिया जाएगा, आप देख सकते हैं इस तरीके से ऑप्शन है। तो जब बेनिफिशियरी ये जो ऑप्शन थ्री डॉट पे क्लिक कीजिएगा, ये थ्री लाइन पे क्लिक कीजिएगा तो बेनिफिशियरी का ऑप्शन देता है, इस पर क्लिक कीजिएगा और तो आपको डायरेक्टली करना है, यहाँ पे बेनिफिशियरी भी दे देता है पहले नंबर पे, इस पर क्लिक कीजिएगा। और यहाँ पे आपको जिसके नाम से देखना है कि आवास आया है कि नहीं आया है, लिस्ट है कि नहीं है, तो आप लिस्ट नहीं देख सकते, लेकिन आप ये देख सकते हैं कि आपने जो आधार कार्ड से आवास योजना के लिए अप्लाई किए थे वो सबमिट हुआ है कि नहीं हुआ है, ये देख सकते हैं। ग्रामीण क्षेत्र वाले के लिए ये होता है कि लिस्ट निकाल के देख सकते हैं, लेकिन शहरी क्षेत्र में आप जो खुद से अप्लाई कर सकते हैं, जब आप खुद से अप्लाई कर लेते हैं तो आप आधार कार्ड से ही चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आधार कार्ड नंबर डालेंगे, यहाँ पे चलिए हम एक आधार नंबर डालते हैं। उसके बाद सो पे क्लिक कीजिएगा, सो पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे जो देखिए नो रिकॉर्ड फंड है, तो इस नाम से आवास योजना का पैसा नहीं आया है और ये रिकॉर्ड में नहीं है, तो आपके नाम से आवास का पैसा आया है आवास में तो इस तरीके।